नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उत्तरकाशी रेस्क्यू ऑपरेशन सफल, सुरक्षित निकले Jharkhand के 15 मजदूर। उत्तराखंड के उत्तरकाशी स्थित सिलकियारा व डंडल गांव के बीच निर्माणाधीन सुरंग में सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन सफल रहा है। 400 घंटे की जंग के बाद Jharkhand के सभी 15 मजदूर सुरक्षित बाहर निकाल लिए गए। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने सोशल मीडिया एक्स पर कहा है कि 17 दिनों की जंग जीतकर वीर श्रमिक सुरक्षित बाहर निकल आए, इनके हौसले के सलाम। इधर उत्तरकाशी में तैनात Jharkhand श्रम नियोजन विभाग के संयुक्त श्रम आयुक्त सह जमशेदपुर के श्रम आयुक्त राकेश प्रसाद ने बताया कि उत्तराखंड सुरंग से सभी मजदूर सुरक्षित निकाल लिए गए। इन मजदूरों को 24 घंटे डॉक्टर की निगरानी में रखा जाएगा, उसके बाद ही मजदूरों को संबंधित राज्यों और बाद में जिले में भेजा जाएगा। आपको बता दें कि मजदूरों की सुरंग से सुरक्षित बाहर निकाले जाने के बाद परिजनों ने दिवाली मनाई और खुशियां का इजहार किया है। Cm Hemant का विपक्ष पर प्रहार, पहले की सरकार अधिकारियों को अपनी सेवा में लगाती थी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन मंगलवार को आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत लोहरदगा के कुड्डू प्रखंड स्थित चीरी खेल मैदान पहुंचे, जहां झामुमो कार्यकर्ताओं और जिले के पदाधिकारी ने उनका जोरदार स्वागत किया। उनके साथ मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, सत्यानंद भोक्ता और राज्यसभा सदस्य धीरज प्रसाद साहू भी मौजूद थे, जहां उन्होंने कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर जमकर हमला बोला। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने वहां पर मौजूद लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि पहले की सरकारें अफसरों को अपनी सेवाओं में लगाती थी। हमारी सरकार बनने के बाद ही कोरोना जैसी भयंकर बीमारी ने पूरे देश को जकड़ लिया, लेकिन जैसे जैसे कोरोना के मामले कम हुए, हम लोगों ने पदाधिकारियों को गांव-गांव में भेजना शुरू कर दिया और लोगों की समस्याओं का जानने का प्रयास किया है। पुलिस का एएसआई कर रहा था जुए के अड्डे का संचालन, नौ सस्पेंड। जब कानून व्यवस्था का रक्षक ही कानून तोड़ने लगे और गलत कार्यों में पकड़े जाए तो पूरे सिस्टम पर सवाल उठने लगते हैं। ऐसा ही एक मामला Ranchi में सामने आया था, जिसमें कई पुलिसकर्मी जुआ खेलते पकड़े गए थे। बता दें, राजधानी Ranchi में जुआ का खेल पुलिस के संरक्षण में चल रहा था। न सिर्फ पुलिस संरक्षण में बल्कि पुलिस वाले जुए के अड्डे का संचालन कर रहे थे। मामले का खुलासा होने के बाद Ranchi के एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा के निर्देश पर गोंदा पुलिस मामले की तफ्तीश कर रही है। वहीं रविवार को कांके रोड मिसिर गोंदा में जिस जुए के अड्डे में पुलिस की टीम ने छापेमारी कर 20 लोगों को गुरुवार की रात पकड़ा था, इसमें 14 पुलिसकर्मी के अलावा अन्य छह लोग शामिल थे। सूत्रों के अनुसार जुए के अड्डे का संचालन Jharkhand पुलिस के एक दरोगा के द्वारा किया जा रहा था।
Jharkhand में निजी विद्यालयों के लिए बने कड़े कानून वापस ले सरकार पासवा। Private school and children welfare association यानी पासवा ने राज्य सरकार से निजी विद्यालयों के लिए पिछली सरकार में बनी कड़े कानून को वापस लेने की मांग की है। Jharkhand दौरे पर पासवा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सैयद सामयल अहमद ने कहा है कि अगर राज्य सरकार चाहती है कि Jharkhand में सभी बच्चे स्कूल जाए और उन्हें स्कूली शिक्षा से वंचित नहीं होना पड़े तो सरकार को सभी निजी विद्यालयों को मान्यता देनी होगी। इसके लिए पिछली सरकार में बनी नियमावली में संशोधन करना होगा। इसके अलावा पासवा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सैयद श्यामल अहमद ने कहा है कि पासवा लगातार सरकार से इसको लेकर मांग करती रही है, इसके बावजूद सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही है। चीन में फैली रहस्यमयी बीमारी को लेकर Jharkhand में अलर्ट। कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में परेशान किया। भारत हो या अमेरिका, विश्व के सभी देशों ने कोरोना वायरस से बचने के लिए संघर्ष किया। लंबे संघर्ष के बाद पूरी दुनिया में कोरोना बीमारी से छुटकारा पाया, लेकिन एक बार फिर चीन में फैल रही रहस्यमयी निमोनिया लोगों को परेशान कर सकती है। बता दें, चीन में इस बीमारी से सबसे ज़्यादा बच्चे प्रभावित हो रहे हैं। इस बीमारी को लेकर अभी तक कुछ भी स्पष्ट नहीं हो पाया, लेकिन इस बीमारी को रहस्यमयी निमोनिया कहा जा रहा है। चीन में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए भारत सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने सभी राज्यों के लिए एडवाइजरी जारी की है। यह आदेश दिया गया है कि सभी अस्पताल कोरोना के दौरान किए गए व्यवस्था के रिव्यू कर ले, ताकि यदि विपरीत परिस्थिति आती है तो उसका सामना किया जा सके। उत्तराखंड सुरंग से निकालने में काम आई देसी तकनीक। उत्तराखंड के सिलकियारा में सुरंग में फंसे मजदूरों को बाहर निकालने में रैट होल माइनर्स वरदान साबित हुआ है। कई तरह की अड़चनों के बीच सत्रह दिनों तक चले अभियान के अंतिम चरण में मोर्चा संभालने वाले इन खनिकों ने अपना काम सफलतापूर्वक पूरा किया है। केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान के वरिष्ठ वैज्ञानिक ए के द्विवेदी बताते हैं कि वास्तव में सिलकियारा में रैट होल माइनिंग करने वाले लोग बचाव दल के हिस्से से हैं। इन्होंने खास तरीके से खनन कर अभियान को सफल बनाया। उत्तराखंड के पहाड़ों की प्रकृति अलग है, खासकर उस स्थान पर स्खलन का भी खतरा ज़्यादा रहता है, जहां पहले से ही स्खलन के बाद मलबा जमा हो चुके हो। बाबूलाल मरांडी के दिसोम गुरु को शिबू कहने पर भड़की झामुमो। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को निशाने पर लेते हुए उन्हें अहंकारी से लेकर विस्थापित और बेरोजगार तक की संज्ञा दी है। मोर्चा के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने मंगलवार को पार्टी कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि बाबूलाल मरांडी अहंकार में चूर हैं। वे दिसोम गुरु शिबू सोरेन को शिबू बोल चल रहे हैं, जबकि वे उनके छोटे अंश भी नहीं हो सकते। सुप्रियो भट्टाचार्य ने आगे अभी कहा है कि अगर शिबू सोरेन नहीं होते तो Jharkhand अलग राज्य नहीं होता और बाबूलाल मरांडी भी नहीं होते।
डॉक्टरों की लापरवाही, ऑपरेशन के बाद महिला के पेट में छोड़ा तौलिया। रिम्स में इलाज के लिए एक महिला मरीज कौशिला देवी को भर्ती कराया गया था, जिसके पेट में ऑपरेशन के बाद तौलिया छोड़ दिया गया। यह महिला चार माह पूर्व 26 जून को लोहरदगा सदर अस्पताल में प्रसव पीड़ा को लेकर भर्ती हुई थी। यहां उसकी सर्जरी की गई। इसी दौरान डॉक्टरों ने उसके पेट में तौलिया छोड़ दिया, जिसके बाद महिला को लगातार दर्द की शिकायत रहने लगी। दर्द का इलाज के लिए जब वह फिर से सदर पहुंची तो शुरू में डॉक्टर ने दर्द की दवा देकर उनकी समस्या को टालते रहे, लेकिन जब अल्ट्रासाउंड कराया गया तो पता चला कि महिला के पेट में कपड़े का टुकड़ा है। उसके बाद उसे इलाज के लिए रिम्स रेफर किया गया। Ranchi समेत कुछ इलाकों में होगी बारिश। राजधानी Ranchi समेत पूरे राज्य में मौसम में लगातार बदलाव हो रहा है। दिन में गर्मी तो रात में ठंड का असर देखा जा रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के अनुसार राज्य के कुछ इलाकों में पानी बरस सकता है। विभाग के अनुसार पश्चिमी हिस्से पलामू, गढ़वा, लातेहार और लोहरदगा, वहीं मध्य रामगढ़, Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और उत्तर पूर्वी हिस्से देवघर, dumka, धनबाद, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज में कहीं कहीं हल्के व मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार इस दौरान कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की भी संभावना है। इसको लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। पलामू के दो दिवसीय दौरे पर आ रहे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 30 नवंबर से आरंभ होने वाले दो दिवसीय पलामू दौरा उनका इस जिले से विशेष लगाव को दर्शाता है। पलामू वासी भी मुख्यमंत्री के स्वागत के लिए तैयार हैं। ये जानकारी झामुमो के पलामू जिला अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद सिन्हा ने मंगलवार को दी है। बताया गया है कि पलामू के लिए सौभाग्य की बात है कि मुख्यमंत्री सह पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष का पलामू आगमन हो रहा है। अपने दौरे के पहले दिन मुख्यमंत्री पलामू प्रमंडल के झामुमो पार्टी के सभी पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं के साथ स्थानीय टाउन हॉल में बैठक करेंगे। साथ ही पार्टी के विकास यात्रा रथ का उद्घाटन किया जाएगा। विकास रथ 5 दिसंबर से सभी विधानसभा में जाएगी। इस रथ के साथ सभी कार्यकर्ता दौरा करेंगे। Jharkhand में बनेंगे गौ अभ्यारण्य, गौ सेवा अध्यक्ष ने किया ऐलान। राज्य में गोवंश के लिए गौ अभ्यारण्य बनाए जाएंगे, इसके लिए तैयारी चल रही है। प्रदेश में जितने भी गोचर भूमि पर अतिक्रमण हुए हैं, इसकी जानकारी जुटाई जा रही है। गोचर भूमि को अतिक्रमण से मुक्त कराना है। गौ अभ्यारण्य में वैसे गोवंश रहेंगे जिन्हें गौशाला में जगह नहीं मिल पा रही। ऐसे पशु अभ्यारण्य में सुरक्षित तरीके से रह सकते हैं। यह बातें राज्य गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष राजीव रंजन ने कही है। बता दें, वह धनबाद में आयोजित गोपाष्टमी मेला के कार्यक्रम में पहुंचे हैं। मौके पर कांग्रेस नेता वैभव सिन्हा भी मौजूद रहे।
टेंट हाउस में लगी भीषण आग, छह साल की बच्ची की मौत। हजारीबाग शहर का भीड़ भाड़ वाला इलाका मालवीय मार्ग में गायत्री टेंट हाउस में सोमवार रात करीब आठ बजे आग लग गई। टेंट हाउस ग्राउंड फ्लोर पर स्थित है। आग की लपेटें इतनी तेज थी कि पहले तले में टेंट हाउस के संचालक अंजन विश्वकर्मा का पूरा परिवार फंस गया। इसमें छह साल की बच्ची अनु कुमारी की दम घुटने से मौत हो गई। वहीं नीरज और रेखा देवी गंभीर रूप से घायल हैं। शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल से उनकी स्थिति गंभीर देखते हुए दोनों को इलाज के लिए आरोग्यम अस्पताल ले जाया गया है। बाबा बागेश्वर मामले में तीस को सुनवाई। हनुमंत कथा आयोजन समिति की संयोजक सह निवर्तमान महापौर अरुण शंकर ने आगामी 10, 11 व 12 दिसंबर को होने वाले बागेश्वर बाबा के कार्यक्रम के लिए सदर अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा अनुमति देने के बाद इसे उपायुक्त द्वारा स्थगित करने के मामले को दुर्भाग्यपूर्ण बताया। साथ ही स्पष्ट किया है कि कार्यक्रम आयोजन को लेकर उच्च न्यायालय में भी अर्जी लगाई गई है। तीस नवंबर को सुनवाई होनी है। उन्होंने कहा है कि मेदिनीनगर में कई बिंदुओं पर समीक्षा के बाद दो दिन पूर्व अनुमति पत्र निर्गत कर दिया गया था। उपायुक्त पलामू द्वारा दिए गए पत्र में नदी के तट पर प्रदूषण फैलने, बरसात आने पर बड़ी दुर्घटना व सरकार के महत्वाकांक्षी कार्यक्रम सरकार आपके द्वार का प्रारंभ होना स्थगन का मुख्य कारण बताया गया। खुट्टी में दो युवकों का शव जंगल से बरामद। खुट्टी के मुरहू थाना क्षेत्र के खटंगा गांव के स्थित जंगल से पुलिस ने दो युवकों का शव बरामद किया है। मृतकों की पहचान सेवयन हपतगड़ा और पांडा बोदरा के रूप में की गई। दोनों का शव जंगल में एक ही जगह पर पड़ा हुआ था। अब तक मिली जानकारी के अनुसार दोनों की हत्या अक्टूबर माह में ही कर दी गई थी। इसके बाद अपराधियों ने दोनों के शव को जमीन में गड्ढा खोदकर दफना दिया। जानकारी मिलने के बाद सुबह पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और मामले की जानकारी ली। हालांकि अभी तक हत्या के पीछे का कारण पता नहीं चल सका है। एसपी नौशाद आलम ने आरोपों से किया इनकार, बुधवार को फिर पूछताछ। साहिबगंज के एसपी नौशाद आलम मंगलवार को प्रवर्तन निदेशालय के Ranchi जोनल ऑफिस पहुंचे थे, जिसके बाद उनसे ईडी के अधिकारियों के द्वारा करीब 10 घंटे तक पूछताछ की गई। इस दौरान ईडी के द्वारा नौशाद आलम से ईडी के गवाह विजय हांसदा को प्रभावित करने के बारे में पूछताछ की, लेकिन नौशाद आलम ने इस मामले में अपनी संलिप्तता से इनकार कर दिया है। नौशाद आलम के द्वारा ईडी को बताया गया कि साहिबगंज पुलिस ने विजय हांसदा को कोर्ट के निर्देश के बाद बॉडीगार्ड उपलब्ध करवाया गया था। जब नौशाद आलम ने साहिबगंज एसपी का पदभार ग्रहण किया, उसके बाद विजय हांसदा ने सुप्रीम कोर्ट में एक केस के सिलसिले में बॉडीगार्ड के साथ दिल्ली जाने को लेकर आवेदन दिया था। चूँकि जिस दिन विजय को दिल्ली जाना था उस दिन रविवार था, ऐसे में रेल वारंट नहीं मिल पाया।
जेई और नीट की फ्री कोचिंग के लिए रजिस्ट्रेशन। एनटीए द्वारा नीट और जेई मेंस 2024 की तारीख जारी कर दी गई है। इस साल सीबीएसई बोर्ड या फिर किसी भी स्टेट बोर्ड से कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षा पास कर चुके या करने वाले स्टूडेंट जेई मेंस 2024 और नीट 2024 में भाग ले सकते हैं। बता दें, जेई मेंस 2024 सत्र एक के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू है, वहीं नीट 2024 के लिए रजिस्ट्रेशन होना बाकी है। हर साल 20 से 25 लाख बच्चे नीट और जेई परीक्षा के लिए आवेदन करते हैं। वहीं इसमें से भी कहीं ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट हर साल नीट और जेई की तैयारी के लिए कोचिंग संस्थान में भी एडमिशन पाते हैं। कोचिंग सेंटर की मोटी फीस होती है, जिसे देना हर किसी की बस की बात नहीं होती। ऐसे में टैलेंट बच्चे पिछड़ जाते हैं। इन्हें देखते हुए Jharkhand सरकार ने नई पहल की है, जिसका नाम है आकांक्षा। Jharkhand सरकार आकांक्षा कोचिंग के जरिए राज्य के आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों को जेई मेंस, नीट और क्लैट परीक्षा की तैयारी कराने के लिए कोचिंग दे रही है। धन्यवाद।